नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Akash Saini, homeopathic MD medicine physician. दोस्तों, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक बहुत ही आम बीमारी की, जिसका नाम है inflammation. Inflammation मतलब सूजन। दोस्तों, सूजन आमतौर पर हमारे शरीर में कहीं भी हो सकती है। इसके बहुत सारे कारण होते हैं। दोस्तों, ये अलग अलग टाइप की होती है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आपको सूजन के बारे में, मैं इसमें बताऊंगा और इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊंगा कि होम्योपैथिक मेडिसिन के सिम्टम क्या हैं और ये कैसे यूज करनी है, आपको कितनी मात्रा में लेनी है और कितना इसका प्राइस होगा। तो इस वीडियो में आप बने रहे। चलिए टॉपिक शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।
दोस्तों, हमारे शरीर में सूजन एक बहुत ही आम समस्या है। दोस्तों, सूजन दो टाइप की होती है मेनली। नंबर एक एक्यूट सूजन, नंबर दो क्रोनिक सूजन। दोस्तों, एक्यूट सूजन में जैसे कि आपको फीवर हुआ, फीवर होने के बाद आपके आधे घंटे बाद ही आपके टॉन्सिल पक गए या आपके कहीं भी swelling आ गई, सूजन आ गई, तो ये तो होती है एक्यूट। और क्रोनिक में जैसे कि आपके किडनी में प्रॉब्लम है या काफ़ी दिनों से आपको इन्फेक्शन हो रखा है, तो वह एक कंडीशन में क्या होता है कि आपको धीरे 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 सूजन होती है, तो उसे बोलते हैं क्रोनिक सूजन, यानी कि बहुत पुरानी सूजन जो आपको एक महीने से दो महीने से तीन महीने से पहली कोई किसी भी बीमारी में आपको सूजन आ गई हो तो वो क्रोनिक सूजन के अंतर्गत आएगी। दोस्तों, अब हम इस वीडियो में आपको कि हमारी बॉडी में किस किस हिस्से में सूजन आ सकती है और किस कारण से आएगी और इन्फेक्शन कौन कौन से होते हैं जिनके कारण सूजन आती है, तो मैं अब इसमें आपको बताऊंगा। दोस्तों, जैसे कि पुराना नज़ला हो गया, आपको बुखार हो गया या आपको गले में खराश हो गई, गले में खराश के कारण आपको सूजन आ जाती है, जैसे कि टॉन्सिल पक जाते हैं या बच्चों को बार बार बुखार आता है, फीवर में उनके गले में टॉन्सिल हो जाते हैं और वे पक जाते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि इसके कारण क्या-क्या होते हैं सूजन के। तो सूजन मेनली नंबर एक जो हमारे खाद्य पदार्थ है, जैसे कि मार्केट में से मिलते हैं, आपको पता है कि डेयरी पदार्थ हो गए, खाद्य पदार्थ हो गए, हमारे खाने के फास्ट फूड हो गए, तो इनके खाने से भी कभी-कभी हमारी बॉडी में सूजन आ जाती है, क्योंकि उसमें बैक्टीरिया होते हैं गलत और वो हमारी बॉडी में एंटर कर जाते हैं और जिसके कारण हमारी बॉडी में सूजन आ जाती है। या हमें कुछ दिनों बाद आपको जैसे कि टाइफाइड का इन्फेक्शन हो गया, तो टाइफाइड का इन्फे दोस्तों तो जैसे कि टाइफाइड का इन्फेक्शन हो गया, तो टाइफाइड का इन्फेक्शन भी गलत खाने की वजह से होता है। जैसे कि हमने बाहर से फास्ट फूड खाया और वो हमारी बॉडी में एंटर कर गया, तो एंटर करने के बाद क्या होता है कि दो चार दिन में वो अपना असर दिखाना शुरू कर देता है, उसके कारण आपके पेट में सूजन आ जाएगी, ठीक है ना। तो कुछ ये ऐसे कारण होते हैं, कुछ वायरस होते हैं, वायरस के कारण भी आपको जैसे कि आपको जुकाम का वायरस हो गया तो आपके नाक में सूजन आ गई, जैसे कि आपके मस्तिष्क में सूजन आ गई, ज़्यादा पानी भरने के कारण मेनिनजाइटिस हो गया, दोस्तों तो आपका जैसा कि आपने कुछ बाहर से खट्टा पदार्थ खा लिया तो आपका गले में सूजन हो गई, टॉन्सिल आपके पक गए। जैसे कि बच्चे हैं छोटे छोटे तो बच्चों को भी बहुत ज़्यादा हो जाती है बार बार किसी किसी का टॉन्सिल पक जाना। तो सूजन इस तरीके की होती है और मेनली जो मैंने आपको कारण बताई हैं इसके यही कारण होते हैं सूजन के। अब मैं आपको बताऊंगा कि सूजन हमारी बॉडी के किस किस हिस्से में हो सकती है। दोस्तों नंबर एक है इसमें फीवर। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर आपको फीवर आता है तो फीवर आने के बाद आपके टॉन्सिल पक जाते हैं। तो टॉन्सिल यानी कि यहाँ पे होते हैं गले पे, तो टॉन्सिल का पक जाना, आपको निगलने में बार बार परेशानी होना, तो वो भी एक सूजन का कारण ही है दोस्तों। वो इन्फेक्शन के कारण आपको गले में सूजन आ जाती है। तो नंबर एक कारण तो ये होगा। फेरेंजाइटिस, यहाँ पे इसमें नली में आपके फेरेंजाइटिस का मतलब आपको खांसी होना, लेरेंजाइटिस, निगलने में परेशानी होना, जलन होना, और ब्रोंचाइटिस। ब्रोंचाइटिस का मतलब होता है दोस्तों जो हमारा ये जो लंग्स है, हमारे लंग्स में प्रॉब्लम होना, सांस लेने में तकलीफ़ होना, ये ब्रोंचाइटिस, ब्रेथलेस की प्रॉब्लम आना, सांस में खिंचावट महसूस देना, ये भी एक मेन कारण है दोस्तों। नेक्स्ट है पेनक्रियाटाइटिस, यानी कि पेनक्रियाज में जो हमारी पेनक्रियाज होता है जिसे हम हिंदी में अग्नाशय भी बोलते हैं दोस्तों, अग्नाशय में सूजन का आ जाना, तो हमारे अग्नाशय में भी सूजन आ सकती है। नेक्स्ट है दोस्तों गैस्ट्राइटिस। गैस्ट्राइटिस का मतलब है जो हमारी आंतें होती हैं दोस्तों, आंतों में गलत पदार्थ के खाने से, जैसे कि हम मैंने अभी आपको पहले बताया था कि आपने बाहर से फास्ट फूड खा लिया या कोई डेयरी पदार्थ खा लिया या कोई कुछ भी गलत खाना खा लिया, तो उसके कारण आपको क्या होगा कि आपकी आंतों में इन्फेक्शन होगा और आपके इन्फेक्शन में आपको पेट में सूजन आ जाएंगी और आपका क्या होगा कि आपका पेट भारी भारी महसूस देगा। जैसे कि आप आपने पता नहीं कितना सारा खा लिया हो या आप खाना खाने बैठते हैं, तो इसका एक मेन मेन ये भी है सिम्टम है, जैसे कि आप खाना खाने बैठते हैं तो आप थोड़ा सा ही खाना खाओगे दोस्तों, उसके उसके बाद आपको क्या होगा कि आपका पेट एकदम से भर जाएगा। तो ये भी एक सूजन का बहुत इंपॉर्टेंट कारण है, इस सूजन के कारण ही आपको ऐसा महसूस देता है दोस्तों। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारे जो बॉडी के पार्ट में सूजन आ जाती है वो है अपेंडिसाइटिस। अपेंडिसाइटिस दोस्तों हमारे राइट साइड में होता है, यहाँ पे आंतों में एक छोटा सा हिस्सा होता है नीचे, तो उसमें भी आपको कभी-कभी इन्फेक्शन के कारण उसमें सूजन आ जाती है। तो इसमें क्या होता है, जब मेनली इसमें सूजन आती है तो आपको बहुत तेज़ अचानक से पेन होगा, जैसे अभी आप बैठे हो या कभी लेटे हो या अचानक से आपको कभी खाली पेट हो, तो आपको क्या होगा कि अचानक से इसमें आपको पेन महसूस देगा और पेन ये आपको हल्का भी हो सकता है और काफ़ी तेज़ भी हो सकता है। इसमें आपको हॉस्पिटल जाने की भी आवश्यकता कभी-कभी दोस्तों हो जाती है। ये भी एक मेनली swelling inflammation सूजन का ही एक कारण होता है दोस्तों। हमारे लीवर में भी सूजन आ जाती है, इसका कारण है हेपेटाइटिस। हेपेटाइटिस का मतलब है दोस्तों हमारे लीवर में इन्फेक्शन का होना। हेपेटाइटिस का मैं एक कभी एक अलग वीडियो बनाऊंगा तो उसमें आपको बताऊंगा कि हेपेटाइटिस कितने प्रकार के होते हैं और कितने मेनली कितने टाइप के होते हैं। तो मैं इसमें आपको बताऊंगा कि हेपेटाइटिस के बारे में। तो हेपेटाइटिस का एक इन्फेक्शन होता है, तो वो लीवर में एंटर कर जाता है दोस्तों। तो एंटर करने के बाद लीवर में वो सूजन पैदा करता है, तो इसे बोलते हैं हेपेटाइटिस। तो हमारे यहाँ पे भी लीवर में भी सूजन आ सकती है। तो नेक्स्ट है दोस्तों अर्थराइटिस। अर्थराइटिस मतलब जितने भी हमारे जॉइंट है दोस्तों, जॉइंट में भी कभी-कभी सूजन आ जाती है अर्थराइटिस के कारण। जैसे दोस्तों हमारे हम जैसे दोस्त जैसे दोस्तों हमारे घुटने हो गए, घुटनों में swelling आ जाना, सूजन आ जाना, और हमारी जो है फिंगर है दोस्तों, फिंगर में भी कभी-कभी सूजन आ जाती है, जिसे गठिया का भी बोलते हैं, आम भाषा में गांव में देहात में बोलते हैं कि गठिया का असर आ गया। दोस्तों वो भी एक inflammation ही होता है, जैसे कि छोटे-छोटे जॉइंट है, इन पे सूजन आ जाना, हमारे कोहनी में सूजन आ जाना, या कभी-कभी क्या होता है कि दोस्तों कभी-कभी जैसे कि हमारा एक्सीडेंट हो गया, चोट लगने के बाद भी सूजन आ जाती है, तो वो भी इसी के अंतर्गत आती है swelling सूजन। ठीक है दोस्तों, कुछ कारण जो हमारे inflammation के और सूजन के होते हैं वो हमारे खाद्य पदार्थों, जैसे मैंने आपको बताया था, तो इसमें खाद्य पदार्थ जैसे कि बॉइलिंग ऑयल, अगर हम बार-बार किसी तेल को बार-बार ज़्यादा गर्म करते हैं तो उसके जो हमारी फिर वो हमारी बॉडी में एंटर करेगा, तो बॉडी में एंटर करने के बाद उस ऑयल से भी सूजन आ जाती है हमारी बॉडी में, जैसे कि वो बहुत ज़्यादा बॉयल बार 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 होता है, तो उससे भी हमारे खाद्य पदार्थ जितने भी हैं, जैसे कि हमारे मार्केट में मिलता है रिफाइंड, रिफाइंड ऑयल हो गया, ये भी इसी के अंतर्गत आता है। Inflammation का मेन कारण होता है दोस्तों। अब तो हो गई है तो हो गए सारे सिम्टम swelling सूजन के, और मैंने आपको बताया कि अब तक कि बॉडी में कहाँ कहाँ सूजन आती है। अब हम बात करेंगे इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन की। दोस्तों इसकी एक सबसे बेस्ट इफेक्टिव मेडिसिन है जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था, उसका नाम है डॉक्टर रेकवेग की R1 homeopathic medicine. दोस्तों अब हम इसमें बात करेंगे कि इस मेडिसिन के अंतर्गत कौन-कौन सी दवाई इसमें डली हुई है, और मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कौन-कौन सी मेडिसिन डली है। तो चलिए शुरू करते हैं मेडिसिन के बारे में। सबसे पहली मेडिसिन डली हुई है इसमें एपिस मेलिफिका। दोस्तों एपिस मेलिफिका सबसे इफेक्टिव मेडिसिन है रेडनेस के लिए, जलन के लिए और swelling के लिए। दोस्तों कहीं पे भी मधुमक्खी अगर कहीं पे भी आपके बाइट कर लेती है तो उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करती है। किसी भी चीज़ ने आपके काट लिया हो तो उसमें अगर वहाँ पे swelling आ गई हो, सूजन आ गई हो, तो उसमें भी बहुत अच्छा मेडिसिन काम करती है ये। और बार बार टॉन्सिल का पक जाना और किडनी ख़राब होने के कारण अगर आपके हाथ पैरों में सूजन आ गई हो तो उसमें भी बहुत अच्छी काम करती है एपिस मेलिफिका। दोस्तों ये इसमें अंदर डली हुई है। जो इसमें नेक्स्ट मेडिसिन डली हुई है वह है बेरियम क्लोरेटम। दोस्तों बेरियम क्लोरेटम एक inflammation के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है, रेडनेस के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों जो बच्चों के पुरानी टॉन्सिल होते हैं और वे पक जाते हैं उनके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। और गले में बार बार खराश होना, बार बार खांसी होना, बार बार श्लेष्मा निकलना, इसके लिए भी एक ये बहुत अच्छी मेडिसिन है दोस्तों।
और साथ ही साथ दोस्तों बार बार गला बैठना, आपका किसी भी कारण से अगर बार बार गला बैठता हो तो ये मेडिसिन इसमें डली हुई है दोस्तों, तो ये बहुत अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन डली हुई है इसमें बेलाडोना। दोस्तों बेलाडोना बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है रेडनेस के लिए, ख़ास तौर से अगर हमारे पूरी बॉडी में कहीं भी रेडनेस के साथ साथ और सूजन आ गई हो, inflammation हो गई हो किसी भी इन्फेक्शन के कारण से, और वो किसी भी कारण से दोस्तों हमारे टॉन्सिल पक गए हो, रेडनेस हो गई हो, या साथ ही साथ मैं आपको एक, आज इसका एक बहुत ही इफेक्ट बताता हूँ बेलाडोना का। दोस्तों जैसा कि हमारे कभी कभी पिंपल्स निकल जाते हैं, तो पिंपल्स अगर रेड वाले हों और रेडनेस आ गई हो उनमें, तो उनमें भी बहुत अच्छा काम करती है बेलाडोना। बेलाडोना अगर आपको फीवर हो गया हो, फीवर होने के कारण अगर आपको रेडनेस आ गई हो पूरी बॉडी में या कहीं भी लालपन आ रहा हो, तो उसके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। और इसमें नेक्स्ट मेडिसिन डली हुई है कैल्शियम आयोडेटम। कैल्शियम आयोडेटम दोस्तों बहुत अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है रेडनेस के लिए, swelling के लिए, और ये ख़ास तौर से वहाँ पे बहुत अच्छा काम करती है, बहुत अच्छा इफेक्ट दिखाती है। जहाँ आपको क्रोनिक inflammation आ गई हो काफ़ी दिनों से, बहुत दिनों से, या, यानी कि कम से कम दो तीन महीने से आपको ये हो रही हो या बार बार आपको होती रही हो, तो इसके लिए आपको ये बहुत अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है। और साथ ही साथ ये गले की सूजन के लिए भी बहुत अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है। और इसमें नेक्स्ट मेडिसिन डली हुई है हिपरसल्फ। दोस्तों हिपरसल्फ बहुत ही अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है swelling के लिए, सूजन के लिए, ख़ास तौर से जहाँ पे पस फॉर्मेशन हो गई हो, जहाँ पे आपके शरीर से गाढ़ा पीला स्राव निकलता हो, यानी कि पीला येलो, हल्का येलो इस कलर का हो सकता है वो, तो यहाँ पे आपको पस फॉर्मेशन हो गई हो या गाढ़ा पीला बलगम आता हो आपको, तो ये निकलता हो, तो उसके लिए बहुत अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है पड़ी हुई हिपरसल्फ। और नेक्स्ट मेडिसिन डली हुई है दोस्तों उसमें मेरम वेरम। दोस्तों मेरम वेरम बहुत ही अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है सूजन के लिए, रेडनेस के लिए। दोस्तों ये सबसे अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है लिम्फ नोड्स के लिए और आपकी गिल्टियों के लिए। जो छोटी छोटी गिल्टियाँ होती हैं दोस्तों, कभी कभी में पक जाती हैं, तो उनके लिए, उनकी सूजन को ख़त्म करने के लिए सबसे बेस्ट इफेक्टिव मेडिसिन पड़ी हुई है इसमें वेनम वेरम। दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन है मर्क्यूरियस कोरासाइवस। ये बहुत ही अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। वहाँ पे ख़ास तौर पे जहाँ पे आपको अचानक से, जैसा कि अभी आप ठीक थे और अचानक से आपका गला पक गया, या अभी आपने कुछ भी खाया तो उसका गला पक गया और अचानक से पकाओ एक दो घंटे के बाद या एक दिन के बाद, तो उसके लिए सबसे बेस्ट अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन पड़ी हुई है इसमें। और साथ ही साथ दोस्तों आपके गले के साथ साथ पूरे मुंह में अगर आपके अंदर रेडनेस आ गई हो, सूजन आ गई हो और आपको निगलने में परेशानी हो रही हो, और उसके साथ साथ आपको आपके पेट में भी सूजन आ गई हो, आपको पेट भारी भारी लगता हो या आपको पेट में जलन महसूस देती हो, तो उसके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन इसमें डली हुई है दोस्तों ये। और इसमें नेक्स्ट मेडिसिन पड़ी है फाइटोलक्का। दोस्तों फाइटोलक्का बहुत ही swelling के लिए बहुत अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है, ख़ास तौर से गिल्टियों के लिए और ग्लैंड्स के लिए। मेनली ये ग्लैंड्स के लिए होती है, जो हमारी ग्लैंड में swelling आ जाती है और उसमें उसके लिए आप फिर परेशानी होती है दोस्तों, तो उसके लिए सबसे अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है ये फाइटोलक्का।
और साथ ही साथ टॉन्सिल के पक जाने में ये बहुत ही अच्छी इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, मैंने अब तक आपको बताया है कि किस किस में यह काम करती है। अब मैं आपको इसको लेने का तरीका बताऊंगा दोस्तों कि आप इसको कैसे ले सकते हैं और कैसे आपको ये देखने में मिलेंगी और कितनी इसकी एम आर पी होगी। doctor reckeweg की R1 drop, ये inflammation ड्रॉप के नाम से आएगी, ये आपको ऐसी दिखने में मिलेगी। और ये दोस्तों ये ट्वेंटी टू एम एल, ये ट्वेंटी टू एम एल की फाइल आती है आपको, ये आपको मार्केट से मिलेगी। और इसका जो एम आर पी है दोस्तों, वो एम आर पी है इसका ढाई सौ रुपये। तो ये आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप से या किसी भी डॉक्टर के यहाँ से आपको मिलेगी दोस्तों। ये इसका एम आर पी है ढाई सौ रुपये। अब मैं आपको बताऊंगा इसका लेने का तरीका दोस्तों, आपको लेनी कैसे है। दोस्तों आपको एक कप पा-, एक कप पानी लेना है या आधा कप पानी लेना है, किसमें, या तो गिलास में या फिर कप में, ठीक है ना। आपको आधा कप पानी लेना है, हल-, हल्का सा गुनगुना पानी लेना है। तो आपको ऐसे ही ढक्कन खोलना है इसका, तो आपको ऐसे ही इसकी वन टू थ्री फोर आपको गिन के पंद्रह ड्रॉप उसकी टपका लेनी है पानी में, और ऐसे घोल के आपको एकदम से आपको पी लेना है, ठीक है दोस्तों। तो ऐसे आपको दिन में तीन बार करना है ये, एक तो सुबह आपको मॉर्निंग में खाली पेट, और एक आपको दोपहर में खाना खाने से आधा घंटा पहले, ऐसे ही आपको दोस्तों शाम के टाइम करना है खाना खाने से पहले। तो ये आप तीन बार लेना, तीन बार आप ले सकते हो। ये क्रोनिक बीमारी में जो आपकी बीमारी बहुत दिन पुरानी हो गई, जैसे कि एक महीना दो महीना आपकी बार बार ठीक नहीं हो रही है, तो उस बीमारी में तो आपको लेना है कि पंद्रह पंद्रह ड्रॉप दिन में तीन बार, हाफ कप ऑफ वाटर, ठीक है दोस्तों। और आपको जैसे कि आपके बच्चे हैं, छोटा बच्चा है, आठ साल से कम का बच्चा है, तो उसको आपको कितनी कितनी ड्रॉप देनी है, उसकी देनी है आपको इसकी सिर्फ आठ ड्रॉप, आठ आठ ड्रॉप आप आठ साल से कम के बच्चे को दे सकते हैं, ठीक है। और आप इसे इन्फेंट बेबी, जो छोटे बेबी होते हैं उनको मत देना, एक साल से नीचे वाले को, ठीक है। तो ये इसका लेने का तरीका हो गया दोस्तों, आपको ऐसे लेनी है। और आप हल्का सा गुनगुना पानी लेते हो और बेहतर है, आप इसे गुनगुने पानी में ले सकते हो तो आपका बहुत ही मतलब आपको ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेंगे दोस्तों इसके, बहुत अच्छी मेडिसिन है, ठीक है। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे आप लाइक करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन दबाएं। Thank you दोस्तों।